सो हेलो एवरीवन, आप सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं एक और नए इंपॉर्टेंट वीडियो में। सो इस वीडियो में बात करने वाले हैं ड्रीम फॉक्स सर्विस आईपीओ की complete details review, business model, financial parameters, valuation और पॉजिटिव पॉइंट्स, नेगेटिव पॉइंट्स, साथ ही साथ रिटेलर्स के लिए कौन सी बैड न्यूज है और ग्रे मार्केट प्रीमियम किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड कर रही है, इन सभी पॉइंट्स को एक एक करके इस वीडियो में देखने वाले हैं। सो वीडियो को इन तक देखिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। इसी तरीके के रेगुलर ग्रे मार्केट प्रीमियम और आईपीओ और सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। किसी भी कंपनी को जानने के लिए उसके साइट पे जाकर देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो हम लोग इसके साइट पे ही किस तरीके की कंपनी सर्विस प्रोवाइड करती है और किस तरीके के बिजनेस में कंपनी इंगेज है। तो यहाँ पे dream fox service limited company के बारे में बात करें हम लोग तो इस कंपनी को 2008 में इनकॉर्पोरेट किया गया था। यह कंपनी जो सर्विस प्रोवाइड कराती है वो यहाँ पे जो India's largest airport service aggregator platform है, जो कि आपको यह कंपनी पूरी तरीके से देखा जाए तो कंपनी ऑफर सर्विस करती है। जैसे कि यहाँ पे आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं कि एयरपोर्ट जो कि सोल्यूशन किस तरीके से प्रोवाइड कराती है। तो एयरपोर्ट सोल्यूशन पर देखिएगा तो यह कंपनी जो कि largest airport service aggregator platform है, जो कि यह कंपनी प्रोवाइड कराती है किस तरीके की सर्विस। तो फर्स्ट सर्विस यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे जो लॉन्च सर्विस होती है एक्सेस या कंपनी अपने कस्टमर को प्रोवाइड कराती है। साथ ही साथ मीट और असिस्ट, यानी कि आपको किस तरीके से यहाँ पे आप यदि यहाँ पे कस्टमर है तो उसके लिए सर्विस जो प्रोवाइड कराती है कैसे और किस तरीके से आपको जाना है और आपके साथ पूरी तरीके से जाकर आपके सीट तक बैठाने का काम इनके जो असिस्ट है वो आपको करते हुए देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ यदि आप एयरपोर्ट पर पहुँचते हैं तो आपको इस कंपनी के द्वारा जो फूड बेवरेज सर्विस होती है वो भी यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाती है। यदि आप एयरपोर्ट पे स्पा लेना चाहते हैं उसके लिए भी ये कंपनी अपनी सर्विस को ऑन रखी हुई है और यहाँ पे सर्विस कंपनी के द्वारा प्रोवाइड कराई जाती है। कंपनी के रिलेटेड बात करें तो कंपनी के जो यहाँ पे देखा जाए तो आपको नैप रूम सर एक्सेस, यानी कि यहाँ पे कुछ समय तक आप किसी भी रूम में रुकना चाहते हैं तो यह कंपनी रूम भी आपको अवेलेबल कराती है। और साथ ही साथ एयरपोर्ट जो कि ट्रांसफ़र सर्विस हो गई, यानी कि आपको अपने घर से लेकर आपको एयरपोर्ट तक जो सर्विस चाहिए वो भी यह कंपनी सर्विस प्रोवाइड करती है। और बैगेजेज जो होती है उसको ट्रांसफ़र करवाने का भी ये काम करवाती हुई देखने को मिलती है। तो ओवरऑल देखा जाए तो जो भी सर्विस आपको चाहिए एयरपोर्ट पे या कंपनी के द्वारा आपको स्मूथ वे में एक ही प्लेटफॉर्म पे प्रोवाइड कराती है। यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी की जो पार्टनरशिप बेनिफिट है, यानी कि आपको हाइब्रिड मॉडल, यानी कि ओमनी चैनल, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह से कंपनी के आप इस सर्विस प्रोवाइड आप ले सकते हैं और सर्विस को आप यहाँ पर ड्रीम फॉक ऐप से भी आप अपने सर्विस को ओन कर सकते हैं। तो ओवरऑल कंपनी की जो सर्विस है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। देखा जाए तो यहाँ पे एक ही जगह पे जो कि सिंगल प्लेटफॉर्म पे सभी सर्विस प्रोवाइड ये कंपनी करवाती है। साथ ही साथ यहाँ पे देखा जाए तो ग्लोबल फुटप्रिंट, यानी कि यहाँ पे इंडिया से आउट अलग जगह पे भी इस कंपनी के सर्विस प्रोवाइड करती है। देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी 536 सिटीज़ में यहाँ पे जो आपको इस कंपनी का प्रेजेंस है और एक हज़ार चार सौ।
सोलह टच पॉइंट है, यानी कि देखा जाए तो ये पाँच सौ सोलह सिटी में अलग अलग जो यहाँ पे एयरपोर्ट है उस जगह यहाँ पे जो टच पॉइंट काउंट किया गया है चौदह सौ सोलह। देखा जाए तो इंडिया को इंक्लूड कर दिया जाए तो एक सौ इक्कीस कंट्रीज़ में इस कंपनी के द्वारा सर्विस प्रोवाइड कराती है। और इसके क्लाइंट बेस की बात करें, क्लाइंट बेस भी आपको देखने के लिए इस थ्री टैब पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको नीचे आइएगा तो यहाँ पे क्लाइंट बेस दिख जाएगा। तो क्लाइंट जैसे ही आप ऑन करते हैं तो आपको किस तरीके के यहाँ पे क्लाइंट इस कंपनी के है तो सिलेक्ट क्लाइंट कर सकते हैं कि आप यदि कार्ड नेटवर्क का यूज कर रहे हैं तो इन सभी कार्ड के जो भी सर्विस होती है यह कंपनी आपको प्लेटफॉर्म पर प्रोवाइड कराती है। मास्टर कार्ड हो गई, रुपये हो गया, वीज़ा हो गई, इन सभी को यदि आप ओन करते हैं तो इस कंपनी के जो सर्विस है वो आप कार्ड से प्रोवाइड कराई जाती है। कार्ड इशूअर की बात करें तो यहाँ पे एक्सिस बैंक हो गया, साथ ही साथ यहाँ पे देखा जाए तो H D F C bank, I C I C bank, Kotak, S B I card, इन सभी को यह कंपनी प्रोवाइड सर्विस कराती है। साथ ही साथ कॉरपोरेट क्लाइंट की बात करें तो एयर एशिया हो गई और ईजी माई ट्रिप हो गई, गो फर्स्ट हो गई, कई सारी यहाँ पे इंडिगो हो गई और वोडाफोन आइडिया, इन सभी के कंपनी क्लाइंट देखने को मिलती है। तो ओवरऑल क्लाइंट बेस भी कंपनी की काफ़ी अच्छी है और मल्टी जो कि वो मल्टीपल बिजनेस में कंपनी अपने बिजनेस को प्रोवाइड करा रही है। बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छी है। कंपनी के फाइनेंशियल पैरामीटर्स की यहाँ पे कंपनी के फाइनेंशियल देखा जाए तो कंपनी के एसेट, कंपनी यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेस अपने एसेट को इंप्रूव कर रही है। दो हज़ार इक्कीस के पेंडेमिक कारण से पूरी तरीके से एसेट में गिरावट देखने को मिली थी। देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू पहले तीन सौ सड़सठ करोड़ की थी, कोविड के इम्पैक्ट के कारण से रेवेन्यू में गिरावट हुई, लेकिन फिर से यहाँ पर रिकवर करते हुए देखने को मिल रही दो सौ तिरासी करोड़ की रेवेन्यू। प्रॉफिट की बात करें तो दो हज़ार बीस के फाइनेंशियल ईयर में प्रॉफिट यहाँ पे देखा रही है तो पहले यहाँ पे प्रॉफिट अच्छे खासी जनरेट कर रही थी, यहाँ पे भी प्रॉफिट पिछले फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी से ट्वेंटी टू का कंपेयर किया जाए तो अभी भी उतने रिकवर होते हुए नहीं देखने को मिले, लेकिन कोविड के इम्पैक्ट के कारण से लॉस भी में भी इस कंपनी ने अपने फाइनेंशियल डाटा रिपोर्ट की है। और कंपनी की नेटवर्थ की बात करें यहाँ पे नेटवर्थ कंपनी के बढ़ते हुए देखने को मिल चुकी है। तो ओवरऑल कंपनी के फाइनेंशियल पैरामीटर्स की बात करें तो ओके ओके फाइनेंशियल पैरामीटर्स आपको देखने को मिल रही है इस कंपनी की। वैल्यूएशन की बात करें तो वैल्यूएशन कंपनी की जो दिख रही है वो यहाँ पे ईपीएस की बात करें तो टू पॉइंट एट जीरो की है और प्राइस टू अर्निंग की बात करें तो एक सौ नौ के प्राइस टू अर्निंग पर कंपनी की शेयर जो कट प्राइस रखा गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यू लग रही है। तो कंपनी की बात करें बुक वैल्यू तो 15.73 के रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 19.78% की यहाँ पे देखी जा रही है। वैल्यूएशन कंपनी की आपको उतनी अट्रैक्टिव नहीं रखी गई है। तो यहाँ पे कौन कौन सी गुड पॉइंट्स कंपनी के रिलेटेड निकल कर आ रही है, तो यहाँ पे कंपनी के जो गुड पॉइंट्स है वो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, डिसेंट फाइनेंशियल है, लो डेट कंपनी के पास है, कर्ज कंपनी के पास कम कम है। कंपनी की बात करें तो लॉन्गेस्ट प्लेयर है इस कंपनी के अपने सेगमेंट में, फिफ्टी परसेंट मार्केट शेयर इस कंपनी के द्वारा अपने ओन की जाती है और ग्रे मार्केट प्रीमियम में अच्छे डिमांड्स है। गुड पॉइंट्स इस कंपनी के रिगार्डिंग हो जाती है। बैड पॉइंट्स की बात करें तो यहाँ पे वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा हाई रखी गई है कंपनी के द्वारा। साथ ही साथ देखा जाए तो आने वाले समय में एंकर इन्वेस्टर लिस्ट में कौन कौन से अच्छे नाम आते हैं वो देखने वाली बात होगी। ग्रे मार्केट प्रीमियम की मोमेंटम यदि अच्छी रहती है तो जाकर आपको अप्लाई करने की प्लानिंग करनी चाहिए। साथ ही साथ मार्केट कंडीशन अभी थोड़ी सी गिरावट हो रही है, इसका भी इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ पूरी तरीके से ऑफर फॉर सेल है, यानी कि कोई भी पैसा जो रेज हो रहा है ipo के थ्रू वो यहाँ पे ग्रोथ और पोटेंशियल के लिए यूज़ कंपनी के द्वारा नहीं की जाएगी। कंपनी की ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो ग्रे मार्केट प्रीमियम सेवेंटी रुपीज़ पर ट्रेड करिए। एज ऑफ नाउ सोर्स के हवाले से जो latest grey market premium update की है सेवेंटी फाइव रुपीज़ की, उसके अकॉर्डिंग लिस्टिंग प्राइस चार सौ एक रुपया हो हो जाएगा आपको। तीन सौ छब्बीस रुपये इसका कट प्राइस निकल कर आता है। एक लॉट पे चौंतीस सौ पचास, पंद्रह हज़ार के इन्वेस्टमेंट पे प्रॉफिट दिख रही है, ट्वेंटी थ्री परसेंट की लिस्टिंग देखने को मिल सकती है। कंपनी की कुछ डिटेल्स की बात करें तो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त से ओपन होगी, ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त इसकी क्लोजिंग डेट है। कट ऑफ प्राइस यहाँ पे तीन सौ छब्बीस रुपये, छियालीस इक्विटी ऑफ शेयर सेलेक्ट करना है। और कंपनी के रिगार्डिंग बात करें हम लोग तो कंपनी की जो यहाँ पे रखी गई है पाँच सौ छब्बीस करोड़ का इशू साइज है, fresh issue, total offer for negative points हो जाती है। और B S C N S C दोनों जगह पर लिस्ट होगी। और रिटेलर्स के लिए सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ जो छब्बीस करोड़ का इशू साइज है उसमें दस परसेंट रखा गया हुआ है। थर्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए थी लेकिन दस परसेंट ही रखी गई है, क्योंकि पिछले फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन में कंपनी लॉस रिपोर्ट की हुई थी, इसके कारण से लॉस मेकिंग कंपनी में ज़्यादा से ज़्यादा टेन परसेंट ही स्टेक जो कि रिजर्व रखा जा सकता है इशू साइज़ की रिटेलर्स से। इसके जो एक लॉट अप्लाई करने के प्लानिंग कर रहे हैं तो चौदह हज़ार नौ सौ छियानवे रुपया चाहिए, लगभग पंद्रह हज़ार की। और देखा जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग पूरे ऑफर फॉर सेल है, तो इसके कारण से हंड्रेड परसेंट थी वो आपको सिक्सटी सेवन परसेंट रह जानी है, यानी कि प्रमोटर्स की होल्डिंग अभी भी इस कंपनी में अच्छी रहने वाली। तो ओवरऑल कंपनी के बारे में आने वाले समय में जो डेली का ग्रे मार्केट प्रीमियम है उसके रिलेटेड अपडेट आप देखते रहिए। एंकर इन्वेस्टर बुक लिस्ट के रिलेटेड अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तब यहाँ पे पहले दिन का सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखकर दूसरे या तीसरे दिन अप्लाई करने की प्लानिंग करनी चाहिए आपको। आपका क्या विचार है इस ipo के रिलेटेड कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। सो आई होप आपके लिए सारे इन्फॉर्मेशन यूजफुल है, तो वीडियो को लाइक करें के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय।